नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। पिछले महीने की बात है, भारत ने एक बड़ा ही कड़ा स्टेटमेंट दिया था with respect to the European Union's carbon border tax. India के जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, इन्होंने कहा था कि अगर ज़रूरत पड़ी तो India European Union के कार्बन टैक्स वाले मुद्दे के ऊपर रिटेलिएट भी कर सकता है। यहाँ पर दिया गया स्टेटमेंट आप इसको देख भी सकते हैं। अब लेकिन क्या हुआ है, European Union के द्वारा ओवर स्मार्ट प्ले किया गया है। उन्होंने ये कहा है कि भारत में जो industries हैं आयरन एंड स्टील सेक्टर की या फिर जो हैवी industries हैं, उनका जो कार्बन एमिशन का डेटा है वो हमारे साथ शेयर किया जाए और हम बताएंगे कि आपको अपनी एमिशंस जो हैं वो कितनी कम करनी है और किस तरीके से कम करनी है। भारत ने इस चीज़ को लेकर साफ-साफ इनकार कर दिया है, कहते हुए कि हम लोग ये डेटा बिल्कुल भी शेयर नहीं करेंगे because European union इस डेटा के माध्यम से India की जो Trade Secrets हैं उनको जानने का प्रयास कर रहा है। यहां पर आप देख पाएंगे खबर 11 जनवरी को सामने आई है, एक्सप्रेस में आई है, India flags risks of trade info getting compromise, की हमारी जो सीक्रेट ट्रेड इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो सकती है, वो यहाँ पे सैक्रिफाइस हो सकती है। बात करेंगे इस पूरे मुद्दे को लेकर India के द्वारा क्या-क्या बातें कही गई हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। मोर इंपॉर्टेंटली कई सारे देश हैं जो कि इस मुद्दे में भारत के साथ आकर खड़े हुए हैं, वो कौन से कौन से देश हैं वो भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Annirudh. यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ऑल्सो आगे बढ़ने से पहले कल I am sorry, आज 14 जनवरी को दोस्तों आपके लिए हम एक वर्कशॉप लेकर आए हैं। तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं और नई दिल्ली में ही हैं तो डेफिनेटली वर्कशॉप को अटेंड कीजिए। हम सभी लोग आपके साथ इस वर्कशॉप में शामिल होने वाले हैं और आपको गाइड करेंगे कि किस तरीके से आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं या फिर शुरू कर सकते हैं जो लोग फर्स्ट टाइम अभी तैयारी को शुरू कर रहे हैं। ऑल्सो इसके अलावा इसके जो कोर्सेज हैं वो भी दोस्तों करोलबाग के सेंटर्स में और मुखर्जी नगर के सेंटर्स में आपके लिए अवेलेबल करवाए गए हैं, भले आप 2025 या 26 की तैयारी कर रहे हों। और इसके अलावा प्रयागराज में भी हमारे कोर्सेज दोस्तों उपलब्ध करवा दिए गए हैं। आपको किसी प्रकार का भी डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया होगा, बिटली लिंक है, आप उसको ध्यान से देखेंगे, वहां पर जाकर के आपको क्लिक करना है, अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन भरनी है, मेरा कोड एंटर करना है और हमारी टीम आपको पूरा गाइड कर देगी कि किस तरीके से आप लोग आगे बढ़ सकते हैं। इस लिंक पे आपको कई सारे फ्री नोट्स और बाकी यूपीएससी से रेलेवेंट मटेरियल भी अवेलेबल करवाया गया है, तो इसको विजिट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। All right, so European Union का जो कार्बन बॉर्डर टैक्स है, ब्रीफली आपको बता दूं, इसको वैसे तो कार्बन बॉर्डर टैक्स कहा जाता है, लेकिन इसका जो ऑफिशियल नेम है that is carbon border adjustment mechanism, also known as CBAM।
इसके तहत बेसिकली CBAM के तहत EU ने ये कहा था कि European Union में आने वाली जो चीज़ें होंगी इसके ऊपर हम लोग एक नया टैक्स लगाएंगे, मतलब कि एक नई तरह की इंपोर्ट ड्यूटी लगाएंगे। वो चीज़ें जो कि cement, iron, steel, aluminium, fertiliser, electricity, hydrogen from countries, उन कंट्री से आने वाला सामान जहां पर कार्बन एमिशन बहुत ज़्यादा होता है। और ये इन्होंने कहा था कि 1 जनवरी 2026 से, यानी कि आज से एग्जैक्टली 2 साल के बाद इस हम लोग कार्बन बॉर्डर टैक्स को लागू कर देंगे। European Union ये मानता है कि हम लोग इसको इसलिए कर रहे हैं ताकि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके अंदर जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की प्रैक्टिसेस हैं वो बेटर हो सकें और वहां से जो कार्बन लीकेज है वो बेसिकली कम हो सके। इसके चलते ईयू ने एक बड़ी मांग करी थी। उन्होंने मांग क्या करी थी, उन्होंने डेडलाइन दी थी कि अक्टूबर 1 2023 तक, इस लाइन को बड़ी ध्यान से पढ़िए, इसी में पूरा क्रक्स है। उन्होंने कहा कि भारत की जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं जो कि इन 7 सेक्टर्स को बिलोंग करती हैं, जैसे steel, cement, fertiliser, aluminium, hydrocarbon वगैरह वगैरह, उनको अपना डेटा European Union के साथ शेयर करना होगा कि उनके प्रोडक्शन में कितना ज़्यादा कार्बन एमिशन यहाँ पे देखने को मिलता है। इस चीज़ को लेकर पहली बात तो India ने अभी तक अपना डेटा शेयर किया नहीं है, इस बात को 3 महीने हो चुके हैं, डेडलाइन खत्म हो चुकी है, सो कॉल्ड डेडलाइन। India ने क्या जवाब दिया है? India के 2 जवाब हैं। पहली बात India ने कहा कि देखिए, अगर हम लोग आपके जो CBAM के साथ कंप्लाई करते हैं और उसके बदले में जो आप हमसे डेटा मांग रहे हैं वो डेटा रिलेट करता है to sensitive and confidential trade data of हमारे एक्सपोर्टर्स का, अगर वो डेटा आपके साथ हम लोग दे देंगे तो वो डेटा कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। सेकेंडली, India ने कहा है, इसको भी ध्यान से देखिए, कि जो हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स हैं स्टील, ऑयल, सीमेंट वगैरह के, ये already global cost competitiveness benchmark के साथ अलाइन करते हैं और अगर ये सब होने के बावजूद भी हम आपको डेटा दे देंगे तो ऑब्वियसली हमारी जो सेंसिटिव Trade Secrets हैं वो यहाँ पे Compromised हो जाएंगी। इसमें पता लग जाएगा कौन सी इंडस्ट्री जो है वो अपने दाम कम कैसे रखती है, कौन सी फैक्ट्री जो है वो अपने आप को कंपेटिटिव मार्केट में कैसे बनाती है, ये सारी बातें आउट हो जाएंगी। तो ये बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है, इसीलिए India ने कहा कि ये हम नहीं करने वाले हैं। India ने इतना कड़ा स्टैंड लिया क्यों है? देखिए, European Union ने कुछ छोटा मोटा डेटा नहीं मांगा है। उन्होंने कहा है कि 1000 डेटा पॉइंट्स के आसपास उन्होंने कंपनीज से मांग कर ली है और European Union ये कहता है कि हम तो केवल कार्बन एमिशन के डेटा को समझना चाहते हैं, लेकिन अगर आप केवल कार्बन एमिशन के डेटा को ही समझना है तो आपको 1000 डेटा पॉइंट्स की आवश्यकता यहां पर होनी ही नहीं चाहिए। अब Trade Secrets को बड़ा ध्यान से समझिए। फॉर एग्जाम्पल, India से मान लीजिए कुछ 100 कंपनीज हैं जो कि शायद European Union में कुछ ना कुछ तरह का आयरन या प्रोसेस स्टील इस तरह की चीज़ों को भेजती है। नाउ अलग-अलग कंपनीज जो हैं वो अपने आप को कंपेटिटिव रखने के लिए कुछ अपने अपने कंपेटिटिव प्रैक्टिसेस को फॉलो करती होंगी। फॉर एग्जांपल, ब्लास्ट फर्नेस है, बहुत साल पहले इन्वेंट किया गया था, लेकिन इन्वेंशन के बाद उसमें बहुत सारे चेंजेस आए हैं। हर कंपनी अपनी अपनी इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस चेंज करती रहती है और अपने प्रोसेसेस को और ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव बनाने की कोशिश करती है सो that वो ज़्यादा सामान को बेच सके। और ये सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा क्लोजली गार्डेड Trade Secrets होती हैं कि हम लोग इतने कम दाम में इतना लोहा कैसे बना पा रहे हैं। अब अगर हमने इस इन डेटा पॉइंट्स को शेयर कर दिया तो ये वाला जो सारा का सारा बेसिकली क्रूशियल डेटा है, जो सेंसिटिव और सीक्रेट डेटा है, ये भी साथ में चला जाएगा। ये India का यहाँ पे स्टैंड है। और अगर आप देखें तो इस पर्टिकुलर स्टैंड में कई सारे लोगों ने साथ में ये भी कहा है, ये एक थिंक टैंक है, global trade research initiative GTRI, इन्होंने यहाँ पे कहा है कि जापान फॉर इंस्टेंस, उन्होंने कभी भी अपने इस डेटा को शेयर नहीं किया। हम सभी जानते हैं कि जापान आयरन स्टील के क्षेत्र में कितना बड़ा जायंट है। एरिया कम होने के बावजूद भी only because of their effective industrial practices Japan इतना बड़ा आयरन एंड स्टील में बड़ा नाम बना पाया। वो इसीलिए था because उन्होंने अपनी प्रैक्टिसेस कभी आउट नहीं करी, उनको कोई कॉपी नहीं कर पाया। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या है, India का जो ये आर्ग्यूमेंट है इसको सपोर्ट कौन-कौन करता है। अर्जेंटीना की इंडस्ट्री सपोर्ट करती है, ब्राज़ील की इंडस्ट्री सपोर्ट करती है, ताइवान और थाईलैंड की भी जो बिजनेसमैन हैं वो भी इसको यहाँ पे बोलते हैं कि ये गलत बात है जो ईयू यहाँ पे मांग रहा है। इन्होंने कहा है कि मान लीजिए कि अगर हम लोग ये दे भी देते हैं तो इन्होंने कहा है कि बदले में European Union को भी अपना डेटा हमारे साथ शेयर करना होगा, तभी हम लोग जो है डेटा शेयर करेंगे। लेकिन वो ऑब्वियसली ईयू नहीं करेगा because EU समझता है कि हमारी जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं वो तो बहुत अच्छे कार्बन एमिशन नॉर्म्स को फॉलो करती आई हैं। आपको बताना चाहूँगा इवन चाइना भी यहाँ पे काफ़ी हद तक India को सपोर्ट करता है because China भी बहुत बड़े तरीके से European Union में अपना माल भेजता आया है। सो बेसिकली ईयू क्या करना चाहता है, इन Trade Secrets को अपने तक ले आएगा कार्बन बॉर्डर टैक्स के बहाने, और उसके बाद इन Trade Secrets के चलते वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी को रिवाइव करना चाहता है, पुनर्जीवित करना चाहता है, जो कि बहुत साल पहले डेड हो चुकी है। और इसके चलते वो India और चाइना जैसे देशों के साथ अपने ट्रेड डेफिसिट को कम करना चाहता है because आज की डेट में India ऑलमोस्ट पचहत्तर बिलियन डॉलर का माल दोस्तों European Union को भेजता है। हमारा बहुत बड़ा एक्सपोर्ट पार्टनर है और ईयू की जो इंटेंशन है वो ये है कि ट्रेड डेफिसिट किसी तरीके से कम कर लिया जाए, इसीलिए इस डेटा को शेयर करना बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाता। अब देखिए कार्बन बॉर्डर टैक्स का इंटेंशन अगर ये है तो बहुत ही गलत है, क्योंकि यूएन ने भी अपने रिपोर्ट में पहले भी कहा है कि कार्बन बॉर्डर टैक्स के चलते किसी प्रकार का कोई क्लाइमेट चेंज यहाँ पर, अ, हम उसको रोकने नहीं वाले हैं, क्योंकि ईयू बोलता है कि हम लोग तो बहुत ज़्यादा इसमें, अ, कार्बन एमिशन में कटौती कर देंगे, लेकिन यूएन बोलता है केवल पॉइंट वन परसेंट का ही ड्रॉप होगा, जो कि सिग्निफिकेंट नहीं है, और इसीलिए ये कार्बन बॉर्डर टैक्स का जो भी आपने ये ड्रामा है इसको यहाँ पे बंद करना होगा।
नाउ अगर तो होता है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होता है आई सपोज India को भी, जो India ने पिछले ही साल बोला था, हमें भी अपना एक कार्बन बॉर्डर टैक्स रिटेलिएशन में European Union के लिए लाना चाहिए, सो दैट हम लोग भी यहाँ पर एक फेयर गेम ईयू के साथ प्ले कर सकें। आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा। जाने से पहले दोस्तों फिर से बताना चाहूँगा, नीचे दिए गए लिंक को डेफिनेटली एक्सप्लोर कीजिए, काफ़ी सारा यूपीएससी मटेरियल आपके लिए अवेलेबल है and free demo classes, one on one mentorship, magazine, library, wifi access जैसी चीज़ें आपके लिए अवेलेबल करवाई गई हैं। एंड ऑल्सो आपको इस वर्कशॉप में आना बिल्कुल नहीं भूलना। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.